नमस्कार, मेरा नाम है खुशबू और आप देख रहे हैं SM news channel. आप सभी का sm news में स्वागत है। आज हमारे साथ हैं फौजी जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Ram Maher Malik जी। मलिक जी, हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद खुशबू।
आज पूरे देश की नज़र maharashtra पे है, लेकिन maharashtra से ही बीजेपी सरकार का सफाया हो रहा है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
खुशबू, एक्चुअली पिछले एक महीने से ज़्यादा समय हो गया, यानी 24 अक्टूबर को maharashtra के नतीजे आ गए थे चुनाव के, और तब से ही अगर मैं ये कहूँ कि बहत्तर साल के देश के इतिहास में ये पहली बार इतना ख़राब परफॉर्मेंस, इतना ख़राब तरीका हमें देखने को मिला है, जहाँ संविधान की भी कोई कदर नहीं की गई है, पर्सनल कोई वैल्यूज़, इनकी मॉरल जो वैल्यूज़ हैं उनकी भी कोई कदर नहीं की गई है। ये एक महीने से ज़्यादा बत्तीस तैंतीस दिन का जो ड्रामा चला है, दुखद रहा है, बहुत ही दुखद रहा है। अब जैसे कि दो पार्टियां जो शासन का हिस्सा थी पिछले पाँच साल, वही दोनों पार्टियों का इकट्ठा गठजोड़ हुआ था और उन्होंने इकट्ठा चुनाव लड़ा था और उनको जनता ने बहु-, बहुमत भी दिया था, तो उनकी सरकार बननी चाहिए थी। लेकिन उनके किसी कारण से मतभेद हो गए हैं आपस में। शिवसेना ने कहा था कि ढाई ढाई साल का आप लोगों ने हमारा पहले से कमिटमेंट किया है, वायदा किया है, वो कह रहे हैं हमने वायदा नहीं किया। तो इसी बात पर उनके करीब करीब बारह तेरह दिन तक यही ड्रामा चलता रहा। आखिरी में इनका समझौता नहीं हुआ और नौ नवंबर को बीजेपी ने गवर्नर को लिख कर दे दिया कि हम सरकार नहीं बनाएंगे। यानी गवर्नर ने इनको इनवाइट किया था, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के नाते इनवाइट किया, और गवर्नर ने इनको कहा था कि आप सरकार बनाइए। इन्होंने जाकर लिखित में दे दिया कि हम सरकार नहीं बनाएंगे, क्योंकि इनके पास बहुमत नहीं था, आंकड़े नहीं थे इनके पास। जब इनको नहीं, ये नहीं बना सके तो दूसरे नंबर पर शिवसेना को दिया। शिवसेना को भी यही सेम इसी तरीके से उन्होंने न्योता भेजा। शिवसेना ने जा, जा करके इनको ये बताया कि हमें दो दिन का और टाइम चाहिए। वो टाइम राज्यपाल महोदय ने नहीं दिया और उन्होंने एनसीपी को इनवाइट कर दिया, न्योता एनसीपी पे का, के पास भेज दिया। और एनसीपी का शाम तक का जो टाइम दिया था उससे पहले ही वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया है। मैं समझता हूँ ये भी शायद एक, जहाँ तक मैं, मैंने अंदाज़ा लगाया ये गलत था, क्योंकि उनको जो टाइम दिया था आप उसको टाइम तो आने दो, क्या पता वो बनाने के लिए आपके पास आ रहे हैं, तो वो राष्ट्रपति शासन लगा दिया। चलिए कोई बात नहीं। उसके बाद से शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी तीनों दल आपस में कोशिश कर रहे थे, रोज़ाना उनकी मीटिंगें चल रही थी। देखिए पाँच साल जिसने सरकार चलानी है उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं खुशबू, उनको बहुत सारी बातों के ऊपर समझौते करने पड़ते हैं। तो वो ये चाह रहे होंगे शायद कि आगे जा कर के कोई दिक्कत ना आए, इसलिए पहले ही दो दिन चार दिन लेट होकर के हम आराम से तसल्ली से बनाएंगे। तो शायद इसी तरीके से उनका समय लग रहा था और मैं समझता हूँ एक संवैधानिक तरीके से वो लोग कोशिश कर रहे थे, क्योंकि लार्जेस्ट पार्टी, सबसे बड़ा दल जो है मना कर चुका है, तो कोई तो सरकार दे, क्योंकि स्टेट के ऊपर, राज्य के ऊपर दोबारा से चुनाव तो नहीं थोपे जाने चाहिए। अब वो लोग काफ़ी दिनों से, आप ये लगाइए कि नौ नवंबर को इन्होंने मना किया था बीजेपी ने, और 22 नवंबर तक 12-13 दिन का उनका काफ़ी मंथन हुआ है, तीनों पार्टियों की कई मीटिंग दौर चले हैं। फाइनली उन्होंने 22 नवंबर को शाम को उद्धव ठाकरे को अपना सर्वसम्मति से नेता मान लिया कि ये हमारे तीनों पार्टियों के, तीनों दलों के ये नेता रहेंगे। और अगले दिन के लिए 23 नवंबर के लिए उन्होंने ये कहा था कि हम 23 नवंबर को दोबारा मीटिंग करके और इनका औपचारिक तौर पर घोषणा कर देंगे हम इनकी, और राष्ट्रपति को हम दावा पेश करेंगे सरकार बनाने का। लेकिन यहाँ पर खुशबू देश का एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण, मैं तो उसको दुर्भाग्यपूर्ण ही मानूंगा, और कोई ये माने ना माने, जो सरकार बना रहे वो तो इसको अच्छा मानेंगे, लेकिन मैं इसको देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण वो पल मानता हूँ कि रातों रात इन्होंने सब संविधान की धज्जियाँ उड़ाते हुए सारी एजेंसियों की धज्जियाँ उड़ा दी, और इन्होंने रातों रात पता नहीं क्या धांधलेबाजी करके गवर्नर को लिख कर दे दिया है बीजेपी ने, यानी शिवसेना से एक आदमी को तोड़ लिया, एक आदमी को तोड़ के उसने कहा कि चौवन आदमी हमारे साथ हैं अजीत पवार को, और उसने चौवन आदमी का अपने साथ में होने का दावा किया है। वो चिट्ठी वहाँ राज्यपाल को दे दी, राज्यपाल ने इनको न्योता भेज दिया। लेकिन न्योता भेजने से पहले एक बहुत ज़रूरी प्रक्रिया वहाँ होनी थी, एक बहुत ज़रूरी कार्य वहाँ होना था, क्योंकि प्रदेश में राष्ट्रपति शासन चल रहा है, तो राष्ट्रपति शासन का हटाया जाना बहुत ज़रूरी था। तो यहाँ खुशबू राष्ट्रपति शासन का हटाया जाना भी मैं समझता हूँ, देखिए मैं तो एक सैनिक हूँ, मैं भारतीय सेना का सिपाही रहा हूँ और हम लोग लड़ाइयाँ लड़ते रहे हैं। दुश्मन के साथ लड़ाई लड़ने में भी इतनी सीक्रेसी नहीं बरती गई कभी जितनी सीक्रेसी यहाँ इन्होंने सरकार बनाने में दिखाई है। भाई दिन भी तो निकलना था, जो भी करना था अगले दिन कर लेते। पहली बात तो इनका कोई नैतिक धर्म नहीं था। 22 नवंबर को तीनों पार्टियों ने इकट्ठी मीटिंग करके ये घोषित कर दिया है कि हम कल औपचारिक तौर पर घोषणा करेंगे और अपने नेता का जो है नाम उनको ऐलान कर देंगे। तो उनकी सरकार तो बन रही थी, आप उनकी सरकार में रोड़ा अटकाने के लिए, एक भ्रष्टाचार और नया ताज़ा फैलाने के लिए आपने रातों रात कार्रवाई करके, यानी कि कितने बड़े बड़े संवैधानिक पदों को इन्होंने बदनाम करा दिया, राज्यपाल को बदनाम करा दिया। अब पता नहीं राज्यपाल की क्या मजबूरी थी, केंद्र सरकार से आदेश आए होंगे, बिना केंद्र सरकार के आदेश के तो राज्यपाल कुछ नहीं कर सकते। हमारे देश में एक्चुअली ये अकेले maharashtra की नहीं है खुशबू, पूरे देश में यही हुआ है कि हर काम केंद्र सरकार के इशारे पर हो रहा है, वो चाहे गलत है या सही है, ये पता नहीं क्यों गलत कामों को भी फटाफट कर देते हैं। तो वो जो राज्यपाल को जो इनका नियुक्ति पत्र देना पड़ा है, सरकार बनाने का न्योता देना पड़ा है, तो मैं समझता हूँ ज़रूर उसमें केंद्र सरकार से आदेश आए होंगे। और राष्ट्रपति शासन हटाने के लिए आप देखिए रातों रात कार्रवाई हुई है, राष्ट्रपति को भी सोए हुए उठा दिया। तो यहाँ मैं समझता हूँ राष्ट्रपति महोदय को भी कुछ थोड़ा सा मजबूती से काम लेना चाहिए था। मैं उनके पद के खिलाफ या उनकी कोई गरिमा के खिलाफ मैं कुछ नहीं कहना चाह रहा हूँ, लेकिन ये मैं एक समझता हूँ कि सर्वोच्च नागरिक हैं वो देश के, सर्वोच्च पद है उनका, उनको शायद ये ज़रूर एक बार कह देना चाहिए था भाई अब कौन सी इमरजेंसी लगी है, कल देखेंगे, कल भेजो। उन्होंने भी फटाफट पाँच बजे सुबह दस्तक करके राष्ट्रपति शासन हटाने का और भेज दिया, और आठ बजे सरकार को शपथ दिला दी गई।
यानी सुबह उठे थे लोग, अखबार तो भरे हुए थे कि आज शिवसेना की और कांग्रेस और एनसीपी की सरकार बनेगी, आज घोषणा होगी, लेकिन उधर टीवी पर कुछ और दिखाया जा रहा था कि सरकार तो बन चुकी है। तो ये बड़ा दुखद हुआ है। अजीत पवार को इन्होंने मुख्यमंत्री बनाया, फडणवीस सॉरी उप मुख्यमंत्री बनाया और फडणवीस मुख्यमंत्री बने। तो ये मैं समझता हूँ ये संवैधानिक ढांचे के ऊपर एक बहुत बड़ी चोट थी, करारी चोट थी, ये देश बर्दाश्त नहीं करेगा और इनको इससे सबक लेना होगा। अब आप देखिए, उसके शपथ के बाद में तीनों पार्टियां मिलकर के तुरंत सुप्रीम कोर्ट गई। सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत इनकी अर्जी को मंजूर कर लिया और रविवार के दिन 11 बजे का समय दे दिया। अब रविवार को जो सुप्रीम कोर्ट ने समय दिया है सर्वोच्च न्यायालय ने, उसके लिए भी इनके यानी कि रूलिंग वाले जो वकील थे उन्होंने ये कहा कि संडे को सुप्रीम कोर्ट क्यों लगी। अब देखिए नैतिकता का फर्क देखिए आप, वो कह रहे संडे को सुप्रीम कोर्ट क्यों लगी है, मंडे भी तो आना था, वर्किंग डे, उस दिन लग जाती। अरे तुम रात को धज्जियां उड़ा रहे हो कानून की यार, तुम तो रात को राष्ट्रपति को भी सोए हुए उठा दिया, तुम्हें कौन सी इमरजेंसी लगी थी? तो संडे तो दिन है। और क्या है, अदालत न्यायालय ने महसूस किया है, माननीय न्यायालय को लगा है कि ये जरूरी है सुनना, उन्होंने सुना है, तो तुम उसके ऊपर क्वेश्चन कैसे कर सकते हैं? ये सर्वोच्च न्यायालय के ऊपर सवाल उठा रहे हैं, खुद अपने अंदर नहीं जागते हैं, अपनी नैतिकता को नहीं देखते हैं, अपनी अपने ज़मीर को नहीं देखते हैं कि तुम क्या करने जा रहे हो, खुद गलत काम कर रहे हैं और माननीय न्यायालय को ये कह रहे हैं कि वो उन्होंने गलत किया, संडे को क्यों लगाया। उसके बाद माननीय न्यायालय का इसके अंदर दखल हुआ और उन्होंने तुरंत जो चिट्ठी थी गवर्नर से फडणवीस को जो मिली हुई चिट्ठी और फडणवीस से गवर्नर के पास जो औपचारिक तौर पर इन्होंने भेजा था, सरकार बनाने का दावा किया था, वो चिट्ठियाँ अगले दिन सुप्रीम कोर्ट में पेश हुई साढ़े दस बजे और सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन अपना फैसला रिजर्व रख लिया। फिर उन्होंने कहा कि हम कल सुबह दस बजे, यानी कि मंगलवार का दिन उन्होंने फिक्स किया, साढ़े दस बजे हम जो भी इसका नतीजा है वो जजमेंट जो है वो हम साढ़े दस बजे सुनाएंगे। तो कल खुशबू आपको ध्यान होगा कि कल साढ़े दस बजे सुप्रीम कोर्ट लगी और उन्होंने अपना फैसला जो कि सोमवार के दिन रिजर्व किया था वो फैसला सुना दिया। और फैसला जो सुनाया है वो ये था कि तुरंत प्रोटम स्पीकर वहाँ पर अपॉइंट किया जाएगा और कल शाम के पाँच बजे से पहले, यानी कि छब्बीस तारीख, ये सत्ताईस तारीख शाम पाँच बजे तक का टाइम दे दिया कि शाम के पाँच बजे से पहले फ्लोर टेस्ट होगा, वो भी लाइव टेस्ट होगा, गुप्त मतदान नहीं होगा, लाइव उसका टेस्ट किया जाएगा। और जैसे ये आ गया तो उसके बाद सरकार के पैर उखड़ गए, वहाँ की सरकार के भी और केंद्र सरकार के दोनों के पैर उखड़ गए, क्योंकि शायद उनको ये लग रहा था कि माननीय न्यायालय उन्हीं के हक में गलत फैसला देंगे, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय को अपनी इमेज का भी चिंता है, उनको अपनी मॉरल वैल्यूज़ की भी चिंता है, तो उन्होंने जो न्याय संगीत जो फैसला था वो फैसला उन्होंने दे दिया। और उसी वक्त प्रधानमंत्री महोदय और गृह मंत्री महोदय दोनों ने मीटिंग की है और फैसला कर लिया कि मैदान से भागने में ही भलाई है, बजाय इसके कि जनता उनको वहाँ फ्लोर टेस्ट में फेल करके भेजे, तो उन्होंने इनको आदेश जारी कर दिए और उन्होंने तुरंत अजीत पवार ने भी रिजाइन कर दिया और फडणवीस ने भी रिजाइन कर दिया। ये बहुत दुखद फेस था। मैं समझता हूँ क्या इमेज है उनकी, समाज में क्या इज्जत आज उनकी, उसका फेस खत्म हो गया। और मैं विश्वास दिला सकता हूँ आपको खुशबू ये पाँच साल अब इस पार्टी के लिए बहुत ही दुखद होने वाले हैं। जनता समझ गई है, जन पूरा देश समझ गया है कि इस सरकार ने पिछले पाँच साल पूरे किए हैं, अनैतिकता तौर पर, अनैतिक तौर पर किए हैं इन्होंने। कोई भी फैसला इनका मतलब संविधान के अगर दायरे से हम देखा जाए तो कोई भी खरा नहीं उतरता। बहुत सारे फैसले जो इस किस्म के राजनीतिक फैसले किए हैं वो सारे के सारे फैसले इनके गलत तरीके से किए हैं। आप देख लीजिए कर्नाटका में क्या हुआ था, आप देख लीजिए गोवा में क्या हुआ था, उत्तराखंड में क्या हुआ था, सब जगह ये कानून की धज्जियाँ उड़ाई हैं। इन्होंने देख लिया जहाँ तुम्हारा फ़ायदा है ये वही नियम लागू कर देते हैं। कहीं जब इनको फ़ायदा है बड़ी पार्टी के नाते सरकार बनाने में तो ये बड़ी पार्टी इनकी है तो बड़ी पार्टी का आदेश दे देते हैं। जहाँ इनकी पार्टी छोटी है तो वहाँ छोटी के साथ में कोई धांधलेबाजी करके वो छोटी सी सरकार बनवा देते हैं। तो ये बहुत दुखद है, बहुत ही दुखद है। तो ये मैं धन्यवाद कहूँगा माननीय न्यायालय का कि बत्तीस दिन के बाद कल न्यायालय का एक बहुत ही न्यायोचित फैसला उन्होंने दिया है, न्यायोचित जजमेंट दिया है, और उससे वो सरकार जो कि मेरे, मेरे ख्याल में तीन दिन और कुछ घंटे, शायद आठ घंटे, टोटल अस्सी घंटे की सरकार। मैं एक और आपके माध्यम से अपील करना चाहूँगा कि इस फैसले, इस तीन यानी अस्सी घंटे के दौरान में इस सरकार ने अगर कोई गलत फैसले ले लिए हों तो उन फैसलों को तुरंत रद्द किया जाए, दूसरी सरकार जो आने वाली है। अब देखिए यहाँ एक चीज़ मैं और कहूँगा खुशबू, ये सरकार के मंत्रियों ने यानी कई बार खुले तौर पर कहा, इवन केंद्र सरकार वालों ने भी कहा है कि ये नैतिकता नहीं है। जो मेजोरिटी इनके साथ आई थी शिवसेना की, तो इनके साथ सरकार बनाना चाहिए था। अरे तुमने कौन सी नैतिकता निभाई है? तुमने तो ये, ये तो चलो जो भी ये बना रहे हैं पूरी की पूरी पार्टी के साथ बना बना रही है, पार्टी को तोड़ नहीं रहे। शिवसेना ने ना कांग्रेस को तोड़ा है ना एनसीपी को तोड़ा है, वो दोनों इनके साथ आने के लिए तैयार हैं, पूरी की पूरी पार्टी इनका समर्थन कर रही है। जबकि तुमने तो एक आदमी तोड़ा उनका, उनके चौवन आदमी का अपने साथ होने का गलत दावा किया है। बहुत बहुत मैं तो खुशबू मैं यहाँ से बल्कि आपके चैनल के माध्यम से अपील करना चाहूँगा राष्ट्रपति महोदय को, सर्वोच्च न्यायालय को ये अपील करना चाहूँगा कि ये तुरंत प्रधानमंत्री को भी बर्खास्त किया जाए, क्योंकि ये गलत फैसला प्रधानमंत्री की तरफ से गया है और जो मुख्यमंत्री वहाँ शपथ जिन्होंने ली गलत शपथ थी, उनके ऊपर बैन लगाया जाए, आजीवन बैन लगना चाहिए, वो आजीवन कभी भी राजनीति ना कर पाएँ। और जिसने उप मुख्यमंत्री की शपथ ली है, धोखा देकर के अपनी पार्टी को चौवन आदमियों के वहाँ दस्तखत दिखाए हैं तुमने जालसाजी से, वो आदमी भी पूरे आजीवन उनके ऊपर भी प्रतिबंध लगना चाहिए कि वो कभी भी राजनीति ना कर पाएँ। ये चीज़ें देखिए हमारे इसमें खुशबू बहुत दुख की बात है कि कोई भी सरकार आती है वो अपने हिसाब से संविधान को चलाती है। संविधान की किताब तो मैं तो ये समझता हूँ उन्होंने अलमारी में बंद करके रखी है, उसको कोई खोलता ही नहीं है। बाबा साहब इस देश को चलाने के लिए उसको दे के गए थे, लेकिन ये जब बाबा साहब को याद नहीं करते तो संविधान को क्यों करेंगे? वो उसको अलमारी में बंद कर रखा है। अगर उसको खोल के उसके मुताबिक देश को चलाएं तो कोई भी गलत काम नहीं होगा। लेकिन हर काम तकरीबन जितने राजनीतिक फैसले हो रहे हैं वो गलत तरीके से हो रहे हैं, असंवैधानिक हो रहे हैं। तो ये बहुत दुखद की दुखद घटना है। फाइनली चलो maharashtra का ड्रामे का कल अंत हो गया और उद्धव ठाकरे को जैसा कि अपेक्षित था उसको पूरे तीनों दलों ने अपना साझा मुख्यमंत्री का कैंडिडेट उन्होंने चुना है और शायद वो कल 28 नवंबर को शपथ भी लेंगे। तो एक मैं समझता हूँ स्थिर सरकार वहाँ पर कायम हो जाएगी और मैं इस सरकार को, नई सरकार को जो कल बनने वाली है, शुभकामनाएं देना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से और विश्वास करूँगा कि वो ये 32 दिन के ड्रामे को भूल के, इस टेंशन को भूल के, जनता जो दुखी हो रही है 32 दिन से इंतज़ार कर रही थी कि हमारी सरकार क्यों शपथ नहीं ले रही, उनकी दिल से सेवा करेंगे, सच्ची ईमानदारी से सेवा करेंगे। ये मैं उनके लिए शुभकामना भी देता हूँ और उनसे उम्मीद भी लगाता हूँ कि जनता की भावनाओं पर ये खरा उतरेंगे। बिल्कुल तीनों पार्टियों को मैं बधाई देता हूं और पूरे maharashtra प्रदेश को मैं शुभकामनाएं देता हूं कि आखिर उनको बत्तीस दिन के संघर्ष के बाद एक स्थिर सरकार मिल रही है और मुझे पूरा भरोसा है कि ये पाँच साल बहुत मजबूती से चलेंगे। और पाँच साल के बाद मैं आज आपको मतलब पाँच साल पहले ही मैं आपको ये बता देता हूँ खुशबू कि ये बीजेपी अगली बार ख़त्म हो जाएगी। अगले चुनाव में इनका मुझे नहीं लगता नाम निशान बचेगा, क्योंकि ये तीनों पार्टियां इकट्ठे होकर के चुनाव लड़ेंगी, मजबूती से लड़ेंगी। जहां एक का कैंडिडेट होगा वहां दो का नहीं होगा, तो जहां तीनों का गठबंधन हो जाएगा तो इस पार्टी का सफाया होना निश्चित है। और मैं समझता हूं कि गलत काम करने वाले का सफाया होने में कोई बुराई नहीं है। अनैतिक तौर पर जो काम करता है, जनता की भावनाओं को कहीं समझते ही नहीं है लोग। वहाँ पहली बात तो ज़्यादातर चुनाव इन्होंने अनैतिक तौर पर, असंवैधानिक तौर पर किए हैं, ईवीएम की मेहरबानी से जीते हैं। ये सच्चे तौर पर जनप्रतिनिधि नहीं है, ये ईवीएम प्रतिनिधि हैं या पार्टी प्रतिनिधि हैं ईवीएम की मेहरबानी से। तो इनका बर्खास्त होने में मुझे कोई गम नहीं है। मैं तो चाहूँगा कि ये सरकारें तुरंत, ये दोनों आदमी, उप मुख्यमंत्री वहाँ के और मुख्यमंत्री जिन्होंने गलत शपथ ली, दोनों को आजीवन प्रतिबंध लगाया जाए कि ये कभी चुनाव ना लड़, कोई राजनीति में हिस्सा ही ना ले सकें। प्रधानमंत्री महोदय को भी तुरंत बर्खास्त किया जाए, क्योंकि उनके इशारे से, गृह मंत्री के इशारे से ये फैसला गया है, ये हमारे संविधान की धज्जियां उड़ाई गई हैं। तो इनको नैतिक, अगर ये सचमुच इनके अंदर नैतिकता जरा सी बची है तो इनको खुद रिजाइन कर देना चाहिए, जैसे इनके मुख्यमंत्री ने कर दिया, इन दोनों को खुद रिजाइन कर देना चाहिए कि तुमने गलत वहाँ पर आदेश दिया है, गलत निर्देश दिए और उनका गलत असर देश के ऊपर जाएगा। और मैं ये भी बताऊँगा आपको ईमानदारी से, इसमें मुझे खुशबू बिल्कुल कोई भी जरा सा भी संदेह नहीं है कि maharashtra के इससे पहले कई ड्रामे देश देख चुका है, लेकिन जो maharashtra का ड्रामा आखिरी वाला देखा है, इसकी कीमत केंद्र सरकार को भी चुकानी पड़ेगी, बीजेपी पार्टी को भी चुकानी पड़ेगी, केंद्र सरकार को भी चुकानी पड़ेगी। बहुत बहुत दुखद है। मैं उम्मीद लगाता हूं कि आगे देश में ऐसी कोई घटनाएं हमारी ना हो जिसमें संविधान की धज्जियां उड़ें या गलत तरीके से देश को चलाने की कोशिश हो। उम्मीद लगाता हूं कि अभी आने वाली ये सरकार, खास करके maharashtra सरकार, ऐसा कोई काम नहीं करेगी। खुशबू
मलिक जी, आपका हमारे चैनल से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।